सो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी लोग का हमारे इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि CRPF head constable ministerial और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो के आपके जो एडमिट कार्ड थे हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के, ये दोस्तों आपके बाईस फरवरी से जिसका एग्जामिनेशन है, ये बीस तारीख को CRPF ने बोला था कि आपके डाउनलोड होंगे, ठीक है। तो बिल्कुल दोस्तों ऐसा हो चुका है और आपकी जो ऑफिशियल साइट है यानी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए दोस्तों आपकी जो चौदह सौ अट्ठाईस पोस्ट के आसपास जो वैकेंसी जारी की गई थी, इसकी अब जारी कर दी गई है। और आप देख सकते हो यहाँ पे कि एक स्टूडेंट का दोस्त जो है यहाँ पे Admit card है और इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे कि आपको एट the time जब आप सीबीटी देने जाओगे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, तो आपके कौन कौन से Documents लेकर के जाने हैं, तो इसके बारे में भी हम जानेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि इनका जो पेपर की टाइमिंग है ये है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों इनकी डेट दी हुई है, उसके बाद आपका टाइमिंग दी हुआ है कि कब आपको रिपोर्ट करना है और सेंटर कोड कहाँ है और सेंटर कहाँ पे है, ठीक है। इसके बाद आप नीचे आ जाओगे तो आप देख सकते हो कि आपके सबसे नीचे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यानी डॉक्यूमेंट एट the time जब आप एग्जामिनेशन देने जाओ तो कौन कौन से Documents लेकर के जाना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, मैंने पहले ही बताया था कि दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको अपने साथ में कैरी करना ही करना है, मस्ट है, ठीक है। दूसरा है original ID proof mention in instruction, original ID proof यानी आपका आधार कार्ड, ठीक है, PAN card, voter card, driving licence, tenth का मार्कशीट, इसमें से कोई एक डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। और ट्राई कीजिएगा कि आधार, आधार कार्ड आप लेकर के जा पाओ तो आधार कार्ड मस्ट अपने साथ कैरी करना, ठीक है। इसके बाद है two colour copies of printed e admit card, यानी दोस्त ये जो आपके Admit card है इसकी कलरफुल यानी कलर में आप प्रिंटिंग करवाना, ब्लैक एंड वाइट मत करवाना, कलर में करवाना, ठीक है। और कितना करवाना, दो करवा के लेकर के जाना, ठीक है। और उसके बाद ब्लू या फिर बॉल पेन, क्योंकि वहाँ पे अगर आप रफ करने के लिए आपको पेज दिया जाएगा लेकिन आपको पेन लेकर के जाना है। तो बेसिकली चार चीज़ें आपको लेकर के जानी है सेंटर पे। सबसे पहली चीज़ है कौन सा, तो आपका Aadhaar card, PAN card, driving licence, passport, या फिर आपके वोटर आईडी कार्ड है, या फिर आपके टेंथ का मार्कशीट है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपको लेकर के जाना है अपना टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, ठीक है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जब आप फॉर्म भरते समय लगाए तो उसी को लेकर के जाओ, कोई भी चलेगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर पे अगर आप आ जाओ तो आपको ब्लू या फिर बॉल, ब्लू या फिर ब्लैक बॉल पेन लेकर के जाना है रफ कार्य के लिए वहाँ पे। और चौथा है दोस्तों आपको जो Admit card है आपका, Admit card का प्रिंटेड, ठीक है, Admit card का प्रिंटेड जो कॉपी है उसको लेकर के जाना है। Admit card का प्रिंटेड कॉपी जिसके दोनों साइड दो आपके कॉपी लेकर के जानी है, यानी Admit card के दो कॉपी लेकर के जानी है Admit card का, और दोनों कलरफुल होना चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली ये चार Documents दोस्तों आपको लेकर के जाने हैं, इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट लेकर के नहीं जाना है। तो I hope कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।